तो वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के तिहाड़ जेल से बाहर आने के बाद से आम आदमी पार्टी यानी कि आप में नया जोश नजर आ रहा है। शनिवार को केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कनाट प्लेस में हनुमान मंदिर में पूजा अर्चना की। उनके साथ पत्नी सुनीता केजरीवाल भी नजर आई। इस बीच अरविंद केजरीवाल के जेल से बाहर आने को लेकर BJP ने आप पर कटाक्ष किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके BJP नेता सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि अरविंद केजरीवाल बाहर आ गए हैं और जश्न मना रहे हैं। केजरीवाल आखिरकार लालू प्रसाद यादव, जयललिता और शिबू सोरेन की तरह जेल रिटर्न क्लब का हिस्सा बन गए हैं। उन्होंने कहा कि जो लोग कहते थे कि वो शीला दीक्षित और सोनिया गांधी को जेल भेजेंगे, वो अब इंडी गठबंधन का हिस्सा हैं, क्योंकि वो सभी मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए, केजरीवाल जी आज बाहर आए हैं और देखिए किस कदर जश्न मनाया जा रहा है। इसमें मैं कहना चाहूंगा कि केजरीवाल जी जैसे लुटियन जोन में कुछ एलीट क्लब होते हैं ना, वैसे भारतीय राजनीति में कुछ एलीट क्लब हैं। हम लोग अभी बचपन में सुनते थे कोई व्यक्ति विदेश से लौट के आता था तो उस जमाने में बड़ा होता था फॉरेन रिटर्न है। वैसे ही भारतीय राजनीति में एक एलीट क्लब है jail return, prison return. Kejriwal ji अब जेल रिटर्न चीफ मिनिस्टर्स के एलीट क्लब में शामिल हो गए हैं। ये वो क्लब है जो बहुत पुरानी सदस्यता जिन्होंने ली। उन्नीस सौ सत्तानवे में लालू प्रसाद यादव जी इस क्लब के सदस्य बने। उन्नीस सौ छियानवे में तमिलनाडु की मुख्यमंत्री जयललिता जी इस क्लब की सदस्य बनी। फिर सन दो हज़ार में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री Karunanidhi ji jail return club के सदस्य बने। फिर दो हज़ार छह में झारखंड के मुख्यमंत्री Shibu Soren ji jail return club के सदस्य बने। फिर दो हज़ार आठ में Madhu Koda ji jail return club के सदस्य बने। और मजे की बात यह है कि अब उस जेल रिटर्न क्लब के सदस्य बनने के बाद जो खुशी मना रहे हैं आम आदमी पार्टी के लोग, तो मुझे लगता है कि अन्ना को अपना गुरु मानने के बाद लालू यादव जी को अपना गुरु मानने का जो उन्होंने दिखाया था रामलीला मैदान में, तो उसका पूरा प्रभाव उनके ऊपर नजर आ रहा है। तो जेल से आने पर, और वो भी केवल शॉर्ट टर्म में विशेष परिस्थितियों में जैसा दिया गया है, उसके बाद जो उनकी ये खुशी दिखाई पड़ रही है, तो मतलब लगता है खुशी मिली इतनी जो मन में ना समाए, पलक बंद कर लूं कहीं छलक ही ना जाए। तो इस इंडी गठबंधन के लिए मैं एक बात कहना चाहूंगा, देखिए कितनी मजेदार बात।